Assalamu alaikum students, welcome to Emaan Learning. Students, today's topic is about kingdom protista. इससे पहले जो हमारा प्रीवियस चैप्टर था जो हमने ख़त्म किया है वो था चैप्टर नंबर सिक्स prokaryotes. अब जो kingdom protista है ये एक्चुअली इवॉल्व हुए हैं प्रोकैरियोटिक organism से और ये वेरी फर्स्ट eukaryotic organism है। अब प्रोकैरियोट और eukaryotic में डिफरेंस मैंने आपको बहुत दफ़ा बताया, एक दफ़ा फिर यहाँ पे बताती चलूँ कि eukaryotic organisms जो हैं वो क्या हैं, membrane बाउंडेड organelles उनके पास होती है और membrane बाउंडेड nucleus प्रेजेंट होता है। बट जितने भी प्रोकैरियोट थे या जितने भी किंगडम मोनीरा के ऑर्गेनिज्म थे, बैक्टीरिया जो, उनके अंदर membrane बाउंडेड nucleus और membrane बाउंडेड organelles एबसेंट थी। ओके, तो ये तो सबसे मेन डिफरेंस आपको पता चल गया कि ये तमाम क्या है, eukaryotic organism है। अब इनका अलहदा किंगडम क्यों बनाया गया kingdom protista का? अगर ये थोड़ा सा हम इसकी हिस्ट्री को देख लेते हैं। अगर ये eukaryotic हैं तो हम इसको प्लांट में रख सकते थे, हम इसको किंगडम फंजाई में रख सकते थे, हम इसको किंगडम एनिमेली में रख सकते थे, बस। बट क्या ज़रूरत पेश आई कि हमें kingdom protista जो है वो बनाना पड़ा, यानी कि इसको अलग किंगडम में जो है वो रखना पड़ा। तो इसकी बेसिक वजह यह है कि ये प्लांट लाइक बिहेव तो करते हैं, फंजाई लाइक भी बिहेव करते हैं, एनिमल लाइक भी बिहेव करते हैं, बट उनकी तरह ये कॉम्प्लेक्स नहीं है, उनकी तरह ये मल्टी सेलुलर होते ज़रूर हैं बट उनकी तरह इनमें characteristics नहीं होते, थोड़े डिफरेंट होते, वेरी करते हैं। अब आ, जो साइंटिस्ट थे उनको नहीं समझ आ रहा था कि हम इसको कहाँ पे रखें, प्लांट के साथ रखें, एनिमल के साथ रखें या फिर फंजाई के साथ रखें। तो उन्होंने क्या किया कि एक सोल्यूशन निकाला कि इसका अलग से ही एक किंगडम बना देते हैं, मतलब इसको हर किंगडम से अलहदा निकालो, जितने भी एनि जितने भी और लिविंग ऑर्गेनिज्म है जो आपको समझ नहीं आ रहे कि ये एनिमल है, प्लांट है, फंजाई है, उनका उठाओ और कोई और किंगडम में रख दो, ठीक है। तो इन सब ऑर्गेनिज्म का यानी कि कह सकते हैं कि ना समझ आने वाले जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म थे eukaryotic थे, उनको kingdom protista में रख दिया गया। So consist of large number of primary aquatic eukaryotic organisms whose diverse body form, इनकी बॉडी फॉर्म जो है वो डाइवर्स होती है। Okay, and type of reproduction, diversity किस बात में है, इसकी टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन में, मोड ऑफ न्यूट्रिशन में and lifestyle make them difficult to characterize and classify. तो ये इन, इसके अंदर कुछ ऐसे ही characteristics हैं जो इसको दूसरे अदर जो किंगडम है, फोर किंगडम जो है उनसे डिफरेंट करती है इसको, तो इसी वजह से हमने इसको अलग क्लासीफाई किया है। टोटल कितने किंगडम है, फाइव, जिनमें प्रोकैरियोटा, prokaryotes हैं, protista है, फंजाई है, एनिमेली है एंड प्लांट है। ओके, तो इनको उन फोर में से निकाल के एक अलग किंगडम बना दिया गया।
सो, इसका सेपरेट किंगडम क्यों आया? क्योंकि basically this kingdom is defined by exclusion, all members have characteristics that exclude from them from four kingdom. तो इसके बेसिकली कुछ करेक्टर ऐसे ऐसे, जैसे मैंने अभी बात की कि समझ नहीं आ रहा था कि इसको कहाँ पे रखे, तो इसको सब किंगडम में से निकाल के क्या किया, अलग ही किंगडम बना दिया, अलग से ही इनको क्लासीफाई कर दिया कि चलो जी यहाँ पढ़े हो यहीं पे इसको स्टडी किया जाएगा। ओके, तो समझ आ गई होगी होप्स आप लोगों को। तो अदर फोर किंगडम मैंने अभी भी आपको बताया कि प्रोकैरियोट है, प्लांटी है, एनिमेली है एंड फंजाई है। सो हम अब इसके, अ, वो वाले characteristics देख लेते हैं जिनकी बिना पर इनको अलग किंगडम में प्लेस कर दिया गया। सो फर्स्ट characteristics हमारे पास आता है कि protista आर यूनिसेलुलर, ये भी यूनिसेलुलर होते हैं जैसे कि प्रोकैरियोट है, ये तो बात प्रोकैरियोट जैसी हो गई ना। कॉलोनियल भी होते हैं और सिंपल मल्टी सेलुलर, ये बात थोड़ी सी वेरिएशन है इसमें, क्योंकि जितने भी प्रोकैरियोट थे वो तमाम के तमाम क्या थे, वो यूकैरियो, वो सॉरी, यूनिसेलुलर ही थे, उनमें प्रोकैरियोट, सॉरी उनमें जो है वो, मल्टी सेलुलरिटी नहीं देखी गई थी, बट ये जो है वो मल्टी सेलुलर होते हैं कुछ that possess eukaryotic cell organisation, और इनके अंदर जो सेल ऑर्गेनाइजेशन होती है वो कैसे होती है, जैसे कि यूकैरियोटिक में होती है, तो ये भी बात इसको डिफर करती है फ्रॉम प्रोकैरियोटिक organism से। Okay, and they may be free living और पैरासाइटिक। अब ये फ्री लिविंग भी रह सकते हैं, पैरासाइटिक भी हो सकते हैं, ऐसे बैक्टीरिया भी तो थे, ठीक है। तो इनका मोड ऑफ न्यूट्रिशन यहाँ पे फ्री लिविंग है कि खाया पिया और आराम से रहे, या फिर किसी को डिजीज़ कॉज करेंगे और अपनी जो, अ, न्यूट्रिशन है वो इंटेक करेंगे। They are very simple, not complex like plants. अब यहाँ पे बात बनती है कि ये दूसरे फोर किंगडम में क्यों नहीं रखे गए, ये बात तो हो गई ना कि इनको प्रोकैरियोट में क्यों नहीं रखा गया। अब जो अदर किंगडम थे जिसमें, अ, फंजाई आते थे, एनिमेली आते थे या प्लांटी आते थे, तो उनमें क्यों नहीं प्लेस किया गया, क्योंकि they are very simple, not complex like plants and animals, they have no tissue level of organization. इनमें टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन नहीं था। ओके, जैसे हमने प्लांट में देखा है, प्लांट और एनिमल हायर ऑर्गेनिज्म है, उनके अंदर जिस तरह से कॉम्प्लेक्सिटी देखी गई इन जानदारों के अंदर नहीं देखी गई। मोस्टली तो ये यूनिसेलुलर होते हैं, अगर ये मल्टी सेलुलर होते भी हैं तो इनके सेल जो है अलग-अलग से फंक्शन परफॉर्म करते हैं, बट मिलके टिश्यू नहीं बनाते। इनके टिश्यू हम उसको कहते हैं कि स्पेसिफिक टाइप ऑफ, अ, जो सेल होते हैं और स्पेसिफिक फंक्शन को वो परफॉर्म करते हैं, बट इसमें ऐसे सेल का कोई बंडल नहीं बनता, सेल कोई स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म नहीं करते, बस हर सेल अपना अपना फंक्शन परफॉर्म करता है। इस वजह से हम कहते हैं कि इसमें जो मल्टी सेलुलरिटी है वो नहायत ही सिंपल, अ, वे में देखी गई है। So they have four major group of organism. अब इनके प्रोटोजोन्स के पास अपने फोर ग्रुप हैं, अ, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, जिसमें सिंगल सेल प्रोटोजोन्स हो सकते हैं, यूनिसेलुलर एल्जी हो सकती है। अब एल्जी भी सारी इसी किंगडम में आ जाएगी, ठीक है, एल्जी को अलग नहीं रखा गया, एल्जी को भी इसी में डाल दिया गया है। ओके, मल्टी सेलुलर एल्जी आ जाएगी, जिसमें जो मल्टी सेलुलर होती है वो भी आ जाएगी, और सिम-, स्लाइम मोल्ड वगैरह जो ओमाइस्टीज वगैरह की जो स्पीशीज़ हैं वो इसके अंदर डिस्कस करेंगे हम। ओके, इस, इनको हम पढ़ेंगे नेक्स्ट, अ, आने वाले लेक्चर्स में। दे मे बी सिमिलर, अब ये सिमिलर हो सकते हैं थ्री किंगडम के साथ, प्लांट लाइक, अगर प्लांट की तरह के होंगे तो हमने उसको रख दिया प्लांट लाइक protista में, अगर ये एनिमल की तरह के हो गए हमने उनको बोल दिया एनिमल लाइक protista, और अगर ये फंजाई की तरह के तो हम इनको बोलते हैं फंजाई लाइक protista. बट एक्चुअल वो फंजाई नहीं है, सिर्फ फंजाई लाइक बिहेव करते हैं या एनिमल लाइक बिहेव करते हैं, और प्लांट जो है वो प्लांट लाइक बिहेव करते हैं, बट एक्चुअल प्लांट नहीं है। तो इसी वजह से इनका किंगडम जो था वो अलग से बना दिया गया। सो ये था बहुत ही सिंपल सा introductory lecture about kingdom protista. इंशाल्लाह नेक्स्ट मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।